Hello दोस्तों, आपको H B tuition classes में आप सभी का स्वागत है। हम आज पढ़ रहे हैं electron dot structure. Electron dot structure in the sense class tenth में और नाइन्थ में बहुत ही इंपॉर्टेंट और कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स है, जिसको कुछ बच्चे तो रटते हैं, कुछ बच्चों को एटॉमिक नंबर से नहीं पता होता है, तो ये और डिफिकल्ट होता है। तो मैं आपको सजेशन ये देता हूं कि हाइड्रोजन टू जिंक तो लर्न ही कर लो, किसने कितने नंबर पर आता है, मतलब एटॉमिक नंबर कितना है। एच सी एल है, जैसे हाइड्रोजन फर्स्ट पर आता है तो H लिख लिए, Cl आता है सेवनटीन पर तो ये सेवनटीन होता है इसका। अब हाइड्रोजन को एक ही इलेक्ट्रॉन्स हैं और इसके पास होते हैं टू, एट और सेवन। आपको मालूम है according to Bohr's law, two first shell में, एट सेकंड में और थर्ड में भी एट होते हैं। टोटल तो एटीन कहता है बोर्स बरी, बट एट से ज्यादा हम क्लास टेंथ में नहीं पढ़ते हैं। तो टू, एट और seven valence electron, valence electron इसके पास कितने हैं? सेवन। सेवन क्यों? वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है? जो सबसे बाहर बॉर्डर पर, जो सबसे बाहर आउटर मोस्ट शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होता है, उसे हम कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन या आउटर मोस्ट शेल इलेक्ट्रॉन। यही पार्टिसिपेट करते हैं किसी भी कंपाउंड फॉर्मेशन में, किसी भी फार्मूले में यही बनते हैं हमेशा। तो यहां अगर आप बनाओगे एच सी एल को, तो H के पास होता है वन और Cl के पास है seven. One two three four five six seven. ये हाइड्रोजन Cl के साथ क्या कर लिया? शेयरिंग कर लिया, ये इसके साथ शेयरिंग कर लिया। तो इसे क्या बोलोगे आप? एच सी एल। ऐसे H के भी दो कंप्लीट है, Cl के भी एट हो गए, और भूख होती है किसी भी एलिमेंट्स की एट, हाइड्रोजन हीलियम को छोड़ करके। तो Cl की भूख है एट इलेक्ट्रॉन्स की, तो सेवन थे तो इसने एक शेयर कर लिया, एट हो गए। तो इसे कहते हैं covalent bond, sharing of electrons, H C L. तो इसका ये कोवैलेंट बॉन्ड है। अब कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, ये कोवैलेंट बॉन्ड क्या है? कोवैलेंट बॉन्ड मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का जो शेयरिंग होता है, साझा होता है, उसे हम कहते हैं कोवैलेंट बॉन्ड। तो सी एच सी एल इसने वन वन का साझा किया, शेयरिंग किया, तो ये एच सी एल आ गया। नेक्स्ट है सी टू एच सिक्स, जैसे नंबर से ही दिख रहे हैं सी टू एच सिक्स, तो कार्बन और कार्बन दो बना लो, अब इस कार्बन के बाद आपके पास, कार्बन के पास होते कितने हैं टोटल? सिक्स, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन में बचेंगे कितने? फोर। तो वन टू थ्री फोर, ये हो गया वन टू थ्री फोर। अब हाइड्रोजन है सिक्स, तो इनके ऊपर ये साइड में ये साइड में हो गए थ्री, वन टू थ्री। अब ये हाइड्रोजन सिक्स फिलअप हो गए। इनमें इलेक्ट्रॉन कितने होता है? Only one. इन बेचारों के पास केवल एक का इलेक्ट्रॉन होता है। अब वही इलेक्ट्रॉन का ये हमेशा पार्टिसिपेट करते हैं। इनका सिस्टम ही यही है हाइड्रोजन का, इनको दो ही चाहिए बेचारों को, इनकी कैपेसिटी ही भूखी है दो की। तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स इनको चाहिए, तो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन इसका रिएक्शन कर लिया शेयरिंग, <clears throat> इसका ये वाला कर लिया, ये इसके साथ कर लिया, ये इसके साथ कर लिया, ये इसके साथ कर लिया और इसके साथ ये कर लिया। अब बचा कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स है, इसको तो भूख एट की होती है, हाइड्रोजन सब अपने पेट भर लिए, सबका सफिशिएंट हो गया। तो हाइड्रोजन इसके कितने हुए? फोर तो थे कार्बन के पास और थ्री सेवन, ये फोर थ्री सेवन, तो ये आपस में भी शेयरिंग करने हैं। तो इसका स्ट्रक्चर आप बनाओगे C C H H H H H H. Name क्या है इसका? एथेन। एथेन I U P A C के अकॉर्डिंग जब दो कार्बन होते हैं तो मेथ एथ, और सिंगल बॉन्ड में होता है तो एन लगा देते हैं, तो नेम हो गया ethane. Most important S eight पर हम चलते हैं, और बच्चे बहुत कंफ्यूजन होते हैं नंबर ऑफ सल्फर एट को कैसे बाउंड करें यार। तो देखो बिल्कुल छोटे से इसमें याद रखना, ऑक्टागोनल एट को हम बोलते हैं chemistry के लैंग्वेज में ऑक्ट, और ऑक्टागोनल, ये ऑक्टागोनल मतलब आप नंबर ऑफ सल्फर को एट टाइम्स लिखना है क्योंकि एस एट है, two three four five six seven, one two three four five six seven eight. आप और सर्कुलर कर सकते हो ऐसे, और सर्कुलर कर सकते हो ऐसे स्पेस के अकॉर्डिंग। तो यह सल्फर के पास होते कितने हैं टोटल? एस एट मतलब टू, ये होता कितने पर है? सिक्सटीन पर, तो two eight six. Valence electron border पे लड़ने वाले कितने हैं? सिक्स। अब सिक्स ही अपना इलेक्ट्रॉन्स इनमें आपस में पार्टिसिपेट करेंगे और एट कंप्लीट करेंगे, क्योंकि भूख कितने की होती है? एट इलेक्ट्रॉन्स की। तो यहां पे one two three four five six, सभी में सिक्स सिक्स फिल कर देना है। One two three four five six, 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 one two three four five और सिक्स फिल कर लिया। अभी एट इलेक्ट्रॉन कैसे कंप्लीट करें, तो देख लो इसके साथ वन कर दिया तो सेवन सेवन हो गया। अब इसको कंप्लीट करने के लिए ये देख लो, ये कर लिया, इसके एट हो गए, इनके सेवन सेवन हो गए, ये बगल आगे बढ़ गए, ये इसके साथ कर लिया, तो जब ये इसके साथ कर लिया तो इसके कितने हो गए, एट हो गए। अब इसके पास सेवन थे तो ये इसने इसके साथ कर लिया, इसके भी एट कंप्लीट हो गए। इसके पास सिक्स और वन सेवन, तो इसने इसके साथ कर लिया तो इसके एट हो गए, इसके एट हो गए, इसके सेवन, इसके पास सिक्स है तो ये इसने साथ इसके साथ कर लिया तो इसका सेवन हो गया, इसका भर गया एट। इसने क्या किया, इस बगल वाले को देखा और इसको पकड़ लिया, इसका इलेक्ट्रॉन हो गया कितना, एट, और इसका हो गया सेवन, क्योंकि सिक्स तो रहते ही हैं सल्फर के पास, तो ये सेवन हो गया और इसने इसको पकड़ा तो अब हो गया क्या, एस एट। कहानी इसमें एट इलेक्ट्रॉन नंबर फिल करना है उसका आउटर मोस्ट शेल में, और हो जाता है इस तरीके से एस एट का भी फॉर्मेशन। एच टू ओ, हाइड्रोजन के पास होता है वन इलेक्ट्रॉन तो वन लिख दिए। ऑक्सीजन के पास होता है total eight, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, eight पर आता है तो एट्थ हो गया ये, और इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया सिक्स, टू और सिक्स, तो इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है सिक्स है और इसका है one. Valence electron in the sense participate कौन कर रहा है, तो यहां पे आप हाइड्रोजन और यहां ऑक्सीजन लेंगे, दोनों का शेयरिंग कराएंगे। वन इलेक्ट्रॉन इसके पास है और इसके पास कितने हैं electrons, one two three four five six, six है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो ये क्या करता है, शेयर करता है इसके साथ। अब देखो हाइड्रोजन दो होने चाहिए क्योंकि एच टू है, तो यहां पर एक हाइड्रोजन और बना लो, तो इसके साथ ये हो जाएगा रिलेशन। तो formation of H two O को आप कह सकते हो H single bond oxygen single bond H, this is the structure of water. इस हाइड्रोजन के साथ, अब ये हाइड्रोजन यहां पर भी रख लो, कोई इशू नहीं है कि आप सोचो कि ये यहां पे है, तो सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग इसके साथ। हाइड्रोजन को कितना चाहिए, टू, हाइड्रोजन को कितना चाहिए, टू।
अगर यहां पर रख लूं मैं इस तरीके से तो एच ओ एच बन रहा। अब यहां पे सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन तो single bond, single single electron तो सिंगल बॉन्ड, ये होता है formation of water. C O two पर अगर देखें, सी ओ टू के लिए एक कार्बन, कार्बन को होता कितना है six, valence electron four, oxygen का एट होता है टोटल, टू और सिक्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर, और इसके ऑक्सीजन के पास होते हैं six, one two three four five six, इसके पास भी होंगे six, one two three four five six. Octet rule complete करने के लिए चाहिए कितना number of electrons, eight. Outer most shell में octet rule, octet rule in the sense eight electron चाहिए आपको। इनकी भूख जो है एट इलेक्ट्रॉन की है, इसकी भी भूख इलेक्ट्रॉन की, बट है कितने सिक्स और ये है सिक्स, इसकी भी एट इलेक्ट्रॉन की है। तो कहेंगे क्या, ये आपस में शेयरिंग कर लेते हैं। तो शेयरिंग करेंगे तो ये टू टू का कर लिया शेयरिंग, कार्बन जो है यहां पर टू टू का शेयरिंग कर लिया, तो इसके हो गए एट, सिक्स और टू एट। अब ये क्या बताएगा, मेरे पास एट इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी इसकी भूख खत्म हुई। इसके पास सिक्स ही है अभी, इसके पास भी सिक्स है, तो ये भी दो दो अपने इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लिया, शेयर कर लिया। जब ये शेयर कर लिया तो कार्बन भी इस ऑक्सीजन के साथ टू इलेक्ट्रॉन्स के साथ बाउंडेड हुआ। That means double bond O double bond C double bond O. तो ये होता है formation of C O two. C H four के लिए कार्बन वन और एच फोर जितने हैं क्वांटिटी वो रख लेते हैं पहले, फोर है तो फोर को इस तरीके से रख लो। हाइड्रोजन के पास एक ही होता है इलेक्ट्रॉन्स, ये रख लिए। और कार्बन के पास कितने होते हैं ये मैंने अभी निकाल करके बताया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन में फोर, तो वन टू थ्री फोर। अब इनको इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयर कराओ। हाइड्रोजन की भूख ओनली दो की होती है तो ये कर लिया इसने। इस हाइड्रोजन के पास भी हो गए टू, इस हाइड्रोजन के पास भी हो गए टू, इस हाइड्रोजन का भी शेयरिंग हो गया। और कार्बन का कितना हुआ, फोर ऑलरेडी थे, फोर ये आ चुके हैं, चारों हाइड्रोजन के साथ शेयरिंग हो गया। तो कितना हुआ इसका structure, C hydrogen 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 hydrogen. This is the structure of methane. इसे क्या बोलोगे, मीथेन।